Welcome friends to my YouTube channel PO Guide Tips and Tricks. मैं संजय विश्वास आप सभी का स्वागत करता हूँ इस चैनल पे। आज हम इस वीडियो में देखेंगे finacle में हम एक अकाउंट ओपन किए हैं जो कि ब्रांच ऑफिस का है एंड वो अकाउंट ओपनिंग के टाइम पे गलती से एजेंट कोड टाइप होने के कारण से वो Agent Commission एजेंट के अकाउंट में क्रेडिट हो गया है एंड वो अकाउंट वेरिफिकेशन भी कंप्लीट हो गया है। फिर उस Agent Commission को हम कैसे Reversal करें, इसके लिए कौन सा रोल ज़रूरत है, सारी हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे तो लाइक कीजिए। कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो चलिए पहले हम देख लेते हैं एच टी एम मेनू इन्वोक करके कि जो Agent Commission क्रेडिट हुआ है वो जो ट्रांजैक्शन आईडी है वो हम चेक कर लेते हैं एंड उस वहाँ से हम कुछ ऑफिस अकाउंट पहले वहाँ पे हम नोट डाउन कर लेंगे एंड फिर कैसे Reversal करते हैं वो हम देखेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिए। तो यहाँ पे हम एच टी एम में इंक्वायरी करेंगे, जो ट्रांजैक्शन हमने किए थे, जो ट्रांजैक्शन आईडी जनरेट हुआ था Agent Commission क्रेडिट का, वो ट्रांजैक्शन आईडी यहाँ पे पहले हम यहाँ पे एच टी एम में इंक्वायर कर लेंगे। एंड जो Reversal का रोल है वो Reversal का रोल के लिए आपको अगर ऐसे कुछ होता है, वो ऑथोराइज्ड हो जाता है अकाउंट ओपनिंग, फिर Reversal करना पड़े आपको ये Agent Commission, फिर आप ये प्रोसेस फॉलो करके आप इजीली Reversal कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो इंक्वायरी यहाँ पे देखिए इस अकाउंट आईडी को हम नोट डाउन कर लेंगे, सॉल आईडी प्लस ज़ीरो टू फाइव वन, जो कि पेमेंट ऑफ कमीशन, हम एक टीडी अकाउंट ओपन किए थे उसका कमीशन, वो जो ऑफिस अकाउंट उसको हम नोट डाउन कर लेंगे एंड अमाउंट को भी नोट डाउन कर लेंगे। Two fifty rupees total deduct हुआ था। एंड फिर देखिए एजेंट के जो एस बी अकाउंट है उसमें क्रेडिट हुआ two thirty seven rupees and जो थर्टीन रुपीज़ था, थर्टीन रुपीज़ वो टी डी एस डिडक्ट हुआ था। एंड टी डी एस का जो ऑफिस अकाउंट आईडी है वो भी आप यहाँ से हम देख लेंगे, सॉल आईडी प्लस ज़ीरो थ्री टू वन। तो देखिए थर्टीन रुपीज़ यहाँ पे कमीशन के जो टी डी एस है वो डिडक्ट हुआ था। तो यहाँ से हम जो ऑफिस अकाउंट आईडी है एंड जो अमाउंट है वो यहाँ से नोट डाउन कर लेंगे। एंड फिर जिस दिन ऐसे एरर होंगे वो एरर एंट्री करके हमें डिवीज़न ऑफिस में मेल करना है। एंड फिर डिविजनल हेड एक ऑथोराइज लेटर सीपीसी को भेजेंगे एंड सीपीसी उसको सीपीटी में एस्केलेट करके ये रोल आपको प्रोवाइड किए करेंगे एंड फिर आप ये प्रोसेस Reversal प्रोसेस कर सकते हैं। तो चलिए अब हम Reversal प्रोसेस देखते हैं। तो यहाँ पे हमें दोनों एंट्री करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम सी एक्स एफ ई आर जो मेनू है यहाँ पे हम इन्वोक करेंगे। ये आपको जो स्पेशल रोल है वो रोल असाइंड होने के बाद ही आप ये प्रोसेस कर सकते हैं, ऑफिस अकाउंट में आप ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे पहले जो एंट्री हम करेंगे, यहाँ पे हम डेबिट अकाउंट में जो एजेंट का एजेंट अकाउंट आईडी है, जहाँ पे एसबीआई जो कमीशन क्रेडिट हुआ है वो अकाउंट डालेंगे डेबिट एंट्री में। एंड फिर क्रेडिट अकाउंट आईडी जो ऑप्शन है, यहाँ पे हम जो टीडी कमीशन पेमेंट का जो ऑफिस अकाउंट है वो ऑफिस अकाउंट यहाँ पे डालेंगे, वो है सॉल I D plus zero two five one. फिर यहाँ से टू थर्टी सेवन रुपीज़ जो एजेंट के एसबी में डिडक्ट हुआ था वो अमाउंट हम डालेंगे। एंड फिर यहाँ पे रिमार्क्स में हम रिवर्सल टाइप कर देंगे। एंड यहाँ पे आप रिवर्सल और भी कुछ लिख सकते हैं रिमार्क्स में। एंड फिर इस प्रोसेस को हम करके यहाँ पे हम पोस्ट कर देंगे। तो यहाँ पे एक ट्रांजैक्शन आईडी जनरेट हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे एक एक्सेप्शनल मैसेज आ रहा है कि transaction not allowed on office account. तो अगर आपके पास रोल है, अगर रोल नहीं है तो यहाँ पे आप एक्सेप्ट नहीं कर सकते। तो यहाँ पे हम एक्सेप्ट करेंगे तो ये ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाएंगे। एंड ऑफिस अकाउंट में ट्रांजैक्शन ऐसे करने के लिए आपको स्पेशल रोल चाहिए, वो रोल आपको मिलने के बाद ये प्रोसेस आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम ट्रांजैक्शन आईडी को नोट कर लेंगे, जो कि देखिए पोस्टेड हो गया है सक्सेसफुली बाय डिफ़ॉल्ट। एंड फिर हम और एक जो प्रोसेस है तो टीडीएस डिडक्ट हुआ था, वो टीडीएस का अमाउंट भी हम यहाँ से क्रेडिट करेंगे। तो यहाँ पे हम सी एक्स एफ आर में जाके फंक्शन ऐड करके यहाँ पे डेबिट अकाउंट पे, डेबिट अकाउंट पे हम टीडीएस का जो टीडीएस रिकवरी ऑफ एजेंट्स का जो ऑफिस अकाउंट है सॉल I D plus zero three two one, वो अकाउंट आईडी यहाँ पे हम डालेंगे ऑफिस आईडी। फिर क्रेडिट अकाउंट में क्रेडिट अकाउंट आईडी जो है यहाँ पे हम जो टीडी कमीशन रिकवरी का जो कमीशन का जो ऑफिस अकाउंट है जहाँ से डिडक्ट हुआ था वो, वो अकाउंट यहाँ पे हम डालेंगे payment of commission TD. And फिर यहाँ पे जो अमाउंट थर्टीन रुपीज़ डिडक्ट हुआ था एंड फिर वो यहाँ पे हम डालेंगे। एंड यहाँ पे हम रिमार्क्स में रिवर्सल या कुछ भी आप लिख सकते हैं। फिर यहाँ पे हम पोस्ट कर देंगे तो यहाँ पे पोस्ट हो जाएंगे एंड ये ऑटोमेटिकली वेरीफाइड हो जाएंगे, आपको वेरीफाई करने की ज़रूरत नहीं है अगर ये पोस्टेड हो जाए। एंड ये जो प्रोसेस है, ये प्रोसेस आपको जो स्पेशल रोल आपको असाइन करने के बाद ही आप कर सकते हैं ऑफिस अकाउंट में ट्रांजैक्शन। तो देखिए यहाँ पे I N number यानी कि ट्रांजैक्शन आईडी यहाँ पे जनरेट हो गया है। इस ट्रांजैक्शन आईडी को हम नोट डाउन कर लेंगे एंड फिर चलिए हम देख लेते हैं इसको, शायद फिर वेरिफिकेशन का ज़रूरत नहीं है तो फिर भी हम यहाँ पे सुपरवाइज़र में जाके चेक कर लेते हैं इसको वेरीफाई हुआ या नहीं। अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल, इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिए, कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो यहाँ पे चलिए हम सुपरवाइज़र में सी एक्स एफ ई आर जो मेनू है इस मेनू से हम ट्राई करते हैं वो वेरिफिकेशन करने के लिए। तो यहाँ पे हम वेरीफाई सिलेक्ट करेंगे एंड जो ट्रांजैक्शन आईडी है वो ट्रांजैक्शन आईडी यहाँ पे हम टाइप करके गो करेंगे। तो देखते हैं ये ऑटो वेरीफाइड हुआ या नहीं।
तो यहाँ पे हम गो करेंगे तो देखिए ऑलरेडी पोस्टेड, तो ये ऑटोमेटिकली वेरीफाइड हो जाता है, तो फिर से हमें वेरीफाई करने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर ऐसे कोई एरर आप कर कर लेते हैं ऑफिस में काम के थ्रू, तो आप इजीली इस मेनू को, इस स्पेशल रोल को आप असाइन करके आप इजीली इस एरर को रेक्टिफाई कर सकते हैं एंड इससे आपका जो डीटीआर है वो भी ठीक ठाक रहेंगे एंड जो ऑफिस अकाउंट्स में जो ट्रांजैक्शंस होता है वो ट्रांजैक्शंस भी सही रहेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद है, हेल्पफुल लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिए। कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली कोई वीडियो में।